भाई साहब बड़ा दिन है, बड़ा दिन, क्योंकि आज जो है हम करने वाले हैं दो धुरंधर keyboard under 1000 का मुकाबला, क्योंकि 1000 के अंदर ये दो जो keyboard हैं सबसे ज्यादा कंपटीशन रखते हैं एक दूसरे से। एक है Redgear का Blaze, हर बंदा जानता है, दूसरा है EvoFox का Deathray, हर बंदा जानता है। और इस अनबायस्ड रिव्यू को करने के लिए थोड़ा सा आपका टाइम लूंगा, थोड़ा सा आपका वक्त लूंगा। नीचे जो भरोसे वाला बटन है उसे दबाओ, नोटिफिकेशन को ऑल पे करो, क्योंकि वही वो भरोसा है जिसके बूते पर हम कंपनीज के बड़े बड़े ऑफर्स जो आते हैं ईमेल के ऊपर उनको रिजेक्ट कर पाते हैं। और साथ ही क्या आपके लिए Amazon से प्रोडक्ट मंगा मंगा कर अनबायस्ड, न्यूट्रल और बेबाक राय अपनी रख पाते हैं। That's being said, चलिए आज बात करते हैं EvoFox के Deathray versus Redgear के Blaze के टक्कर की बात TechBox Hindi के साथ। दोस्तों अनबॉक्सिंग अगर आपको देखना है तो आपको डेडिकेटेड वीडियो देखना चाहिए, उसके अंदर हम डिटेल में कवर करते हैं। डेडिकेटेड वीडियो कहां से देखोगे, यहां पे लिंक आपको देखने मिल जाएगा, वीडियो के नीचे देखने मिल जाएगा, जरूर चेक कर लेना, तभी इन्फॉर्म्ड ग्राहक बन पाओगे। आज करेंगे मुद्दे पर फोकस और बताऊंगा आपको कि इन दोनों keyboard में से बेस्ट वाला keyboard आपके लिए कौन सा रहने वाला है। तो सबसे पहले शुरू करते हैं Blaze से। जैसे कि मेरे भाई लोग सब जानती है, मेटल कंस्ट्रक्शन आपको देखने को मिल जाता है, वो भी इस प्राइस में सब 1000 के अंदर आपको मेटल कंस्ट्रक्शन देखने को मिलता है। अच्छा पेंट जॉब देखने को मिल जाता है, वजन भी मेटल है इसलिए थोड़ा सा ज्यादा देखने को मिलता है। 836 ग्राम टू बी प्रिसाइज आपको यहाँ पे वजन देखने को मिल रहा है। और वहीं पर EvoFox जो है बेटर एर्गोनॉमिक्स के साथ आता है। हाथ वगैरह रखोगे, लॉन्ग टर्म यूज करना है, बड़े बड़े लंबे गेमिंग सेशंस करना है या फिर क्रिएटिव फील्ड में हो, तो आपको यहाँ पे एर्गोनॉमिकली EvoFox का जो keyboard है फ्लैट प्रोफाइल होने के कारण आपको बेटर एर्गोनॉमिक्स प्रोवाइड करता है। साथ ही अगर बात करें इसके कंस्ट्रक्शन की तो ABS plastic का यहाँ पे आपको कंस्ट्रक्शन देखने को मिलता है। यही रीजन है कि इसका जो वेट है Blaze से आपको कम देखने को मिलेगा, 500 ग्राम के आसपास। और अगर बात कर ले पेंट जॉब की तो डेफिनेटली ये जो है Blaze से बेटर पेंट जॉब के साथ आता है। दोनों ही keyboard में आपको पीछे एक बराबर का इंक्लिनेशन क्लिप देखने को मिल जाएगा जो कि बेटर एर्गोनॉमिक्स प्रोवाइड करता है। और साथ ही क्या आपको दोनों ही keyboard में ब्रेडेड केबल देखने को मिल रहा है। लेकिन ओवरऑल अगर बिल्ड क्वालिटी की बात कर ले तो डेफिनेटली Redgear Blaze जो है आगे बढ़ जाता है, क्योंकि यहाँ पे जो है आपको मेटल कंस्ट्रक्शन देखने को मिल रहा है। अच्छा, ये तो हो गई बिल्ड क्वालिटी की बात। अब किसकी बात करेंगे, अब बात करेंगे स्विच सिस्टम की कैप्स के बारे में, जो कि किसी keyboard की जान होती है। तो दोनों में यहाँ पे कोई डिफरेंस देखने को आपको नहीं मिल रहा है। दोनों ही keyboard जो है आपके membrane rubber dome की स्विच सिस्टम के साथ इक्विप्ड है और साथ ही यहाँ पे दोनों के ही की कैप्स जो है पास थ्रू लाइटिंग वगैरह के साथ इक्विप्ड है। आप लोगों को रात को कोई क्रिएटिव काम करना है या फिर एकेडमिक्स वगैरह में हो तो यहाँ पे कोई दिक्कत नहीं आएगी, क्योंकि हर एक जो कीज है उसमें बराबर इवन लाइटिंग आपको देखने को मिलेगा थ्रू आउट the keyboard. हालांकि आपको वर्सेटैलिटी जो है आपको EvoFox में देखने को मिलेगा, क्योंकि वहां पे जो है आपको एक व्हाइट वाला भी keyboard देखने को मिलता है, एक ब्लैक वाला भी ऑप्शन मिल जाता है, एक TKL वाला भी ऑप्शन मिल जाता है। Blaze के साथ आपको जो मिल रहा है वही मिल रहा है। यहाँ पे आपको थोड़ा सा वर्जन देखने को मिलेगा। हालांकि जब लाइटिंग मोड की बात करूंगा तब वहां पे Blaze में आपके पास दो ऑप्शन मिलेगा। एक जो है आपको 3 कलर मोड के साथ आता है, एक दूसरा वेरिएंट है जिसमें आपको 7 कलर मोड देखने को मिलता है।
अच्छा, अब तक जो है हम इन दोनों keyboard के बिल्ड क्वालिटी की बात कर लिए हैं और इसके स्विच सिस्टम की कैप्स के बारे में बात कर ली है, लेकिन मेन जो चीज है जो कोई साधारण ऑर्डिनरी keyboard को gaming keyboard बनाता है, यानी कि उनके फीचर्स की बात। For example Redgear Blaze में जो है आपको एन की रोल ओवर देखने को नहीं मिलता है, RGB lighting देखने को नहीं मिलता है, लेकिन एंटी घोस्टिंग आपको देखने को मिल रहा है। 19 कीज के ऊपर आपको देखने को मिल जाता है। विंडोज लॉक बटन हो गया, मल्टीमीडिया हॉट कीज का सपोर्ट हो गया, ये सब Blaze में कवर है। लेकिन वहीं EvoFox में आपको full spectrum RGB, true RGB देखने को मिलता है। एन की रोल ओवर गेमिंग के लिए बहुत इंपॉर्टेंट है, वो फीचर आपको देखने को मिल जाएगा। एंटी घोस्टिंग 19 कीज के ऊपर आपको EvoFox में भी देखने को मिल रहा है। साथ ही क्या आपको Windows lock button, multimedia hot keys का सपोर्ट तो एक्स्ट्रा देखने को मिल रहा है। और साथ ही इन दोनों ही keyboard में आपको जो है 1000 हर्ट्ज की पोलिंग रेट भी देखने को मिल जाती है। अच्छा, gaming keyboard की बात हो और रंगीनियों की बात ना हो, ऐसा तो हो नहीं सकता। तो यहां पर भी थोड़ा सा डिफरेंस देखने को मिलता है। Blaze में जो है आपको जैसे मैंने पहले बताया 3 कलर ऑप्शन या फिर 7 कलर ऑप्शन देखने को मिलेगा। वहीं आपका जो EvoFox की लाइटिंग है वहां पर आपको 8 कलर मोड बाय डिफॉल्ट देखने को मिलता है और इसमें आपको ट्रू RGB देखने को मिल रहा है। 8 जोन में डिवाइडेड है और ये जो दोनों keyboard है, इन दोनों keyboard को आप सिंगल कलर में जो है लाइट अप कर सकते हो। अगर लाइट के ओवरऑल ब्राइटनेस, विविडिटी, स्ट्रेंथ की बात हो तो यहां पर डेफिनेटली Blaze जो है बेटर लाइटिंग के साथ आता है। सो दोस्तों, मुझे आशा है अब आपके माइंड में बेटर क्लियरर पिक्चर होगा इन दोनों keyboard को लेके कि आपके लिए कौन सा keyboard है। अगर नहीं है तो यहां पे मैं थोड़ा सा मदद कर देता हूं। फैक्ट्स एंड फिगर्स वाले डायरी को एक तरफ रखते हैं। आपसे सीधे मुखातिब होता हूं, कर्ज उतारने का टाइम है मेरा जो आपने सब्सक्राइब करके इस चैनल पर किया है। बेबाक अपनी राय रखूंगा और अनबायस्ड तरीके से आपको बताऊंगा कि इन दोनों keyboard में से कौन सा keyboard आखिर आपको लेना चाहिए। अगर आप वो गेमर हो जो कि बहुत हार्डकोर गेमिंग करते हैं, FPS वगैरह खेलना है और बहुत जोर से स्ट्राइक करते हैं, बिल्ड क्वालिटी आपके लिए इंपॉर्टेंट है, तो आपको डेफिनेटली Blaze की तरफ जाना चाहिए। लेकिन अगर आपको एक्चुअली फंक्शनैलिटी जैसे कि एन की रोल ओवर बहुत क्रूशियल चीज है गेमिंग के लिए, सब 1000 के अंदर चाहिए, तो आपको जो है EvoFox की तरफ जाना चाहिए। बहुत सिंपल सा कैलकुलेशन है। अगर प्राइस की बात कर ले, Blaze का प्राइस जो है बहुत ज्यादा फ्लक्चुएट करता है। कुछ मेरे भाई लोग हैं जो Blaze keyboard को सेल के वक्त 400-500 रुपए से उठाते हैं और अभी जो है इसका प्राइस 800 850 के आसपास देखने को मिल जाता है। वहीं EvoFox Deathray का जो प्राइस है वो लगातार कांस्टेंट रहता है, 800 रुपए के आसपास से लेके 1000-1100 के बीच में ही रहता है। और उस हिसाब से आपको दोनों keyboard जो है चेक कर लेना है। हर तरह का लिंक जो है मैं वीडियो के नीचे डाल दूंगा, चाहे वो ऑफिशियल वेबसाइट का हो चाहे वो Amazon का हो। हर एक लिंक पे क्लिक करके चेक करके प्राइस जहां पे सबसे कम हो वहीं से keyboard उठाना, और एक बार उठा लिया तो आपको पता है क्या करना है। मुझे मेरे इंस्टाग्राम हैंडल @techboxindiaofficial पर जरूर अपने नए वाले keyboard, अपने नए वाले सेटअप और किसके साथ आपने आखिरकार इस keyboard को कंबाइन किया है, कौन सा माउस कौन सा सिस्टम, उसे मुझे दिखाओ। मेरी पूरी टीम वहां इंतजार कर रही है और वहां की ग्रोइंग ऑनेस्ट कम्युनिटी भी बहुत एक्साइटेड है आपका हर एक पिक, आपका हर एक डिसीजन देखने के लिए।